कि मश्कार दोस्तों आज जिस टॉपिक पर हम लोग डिसक्रशन करना चाह रहे हैं वो है पशुपालन और अगर आप MPPSC की तयारी कर रहे हैं या मद्रप्रदेश स्टेट के किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो यह टॉपिक आपके लिए बहुत महत्पूर्ण हो सकता उसका कारण यह है कि MPPSC का जो पेपर वन है उसमें थर्ड यूनिट में यह पशुपालन पूरा एक टॉपिक है प्लस जो मेंस है MPPSC का उसमें जो सेकंड पेपर है एक्रॉमिक्स वाला उसमें भी यूनिट टू के अंदर इसको जरू जगा दी गई है पूरा एनिमल हस्व पालन के साथ जो पशुगर्णा है उस पे भी चर्चा करेंगे जो पांच वर्षों में होती है और 2019 में होई है लास्ट पशुगर्णा तो निश्चित रूप से अब 2024 के दौरान ही होगी और मुझे पूरा विश्वास है कि तब तक आप सभी ही लोग अच्छे पदों पर चैनित हो चुके होंगे इसलिए यह टॉपिक आपके लिए बहुत हैलफुल हो सकता है इसको हम सभी सब्जेक्ट के साथ जो है वो जोड़के पढ़ने की जो है वो कोशिश करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक देखिए तो जो सबसे पहले तो हम यह देखेंगे कि 2019 में जो पशुगड़ना हुई है उसके बारे में चल्चा करते हैं देखिए दो चीजे हैं बहुत इंपॉर्टन हैं पहला कि भारत में पहली बार पशुगड़ना जो हुई थी वो 2019-2020 के दोरान होती है तो चुकि इस बात को 100 वर्ष हो चुके हैं पूरे इसलिए यह कोशन एक इस नजरिये से भी पूछा जा सकता है क्यूंकि इसको 100 यर कंप्लीट हो गए हैं दूसरा हर 5 वर्षों में यह पशुगड़ना होती है तो उस इसाप से अगर हम बात करें कि 2019 2019 तक हमारे पास खुल 20 पशुगड़ना हो चुकी है अब अगली जो पशुगड़ना है वह 2024-25 के दोरान होगी और तब तक आप सभी का चेहन मुझे पूरा विश्वास है कि हो चुका होगा तो यह जो पशुगड़ना 2019 में हुई है इसके आंकड़ों को हम इंडिया और बात करें तो सबसे ज़्यादा यानि गोवश्य जो पशुग है उनकी संक्या सबसे ज्यादा है यानि 35.9 प्रतीशत मतलब सीधी सी बात है अगर भारत में हम हर 100 पशुगड़ना तो उसमें 35.9 प्रतीशत जो है वह के टल्स होंगे गोवश्य उसके बाद दूसरे नमबर पे जो आखडड़ आता है वो आता है बकरी का यहाँ पर जैसे यहां पर पन्चाय तो इसको सीधे लिख लें गाए लिख लें और गॉठ दूसरे नमबर पर आता है बकरी इनकी सु यह संक्या 27.8 जीरो प्रतीशत है तीसे नमबर पर आती हैं भैसे या बोफैलो चौंथे नमबर पर आता है शिप या भेड़ और फिर पांचवे नमबर पर आता है पिग याने सुवाइट तो इस तरह से अगर हम देखें तो जो लाइव स्टॉक पॉपॉलेशन है या अगर कहा जाए कि जो पशुधन है पशुधन पिर चौंथे नमबर पर और बाकी में फिर वहाँ आदर है तो अब हम देखतें कि इंडिया के रिस्पेक्ट में और MP के रिस्पेक्ट में और विस्तार से पढ़ने की कोशिश करें गया मिश्चित रूप से दिख रहा है अगर 2019 के आकड़ों में देखें तो 2012 में जहां हम करोड में भी लिख सकते हैं क्योंकि हम सभी जानते हैं कि 1 million is equal to 10 lakhs होते हैं तो अगर हमको लगता है तो हम इसको करोड में भी जह हो कनवर्ट कर सकते हैं तो 2012 की तुल्ला में 2019 में ग्रोथ हुई याने केटल की संख्या में बढ़ोतरी हुई 0.83% की ग्रोथ है बफैलों की ग्रोथ ज्यादा है उससे 1.06 और अगर में चार जो हमने पश्यों की बात करिये भी याने गाए भैस भेड और बकरी तो सबसे ज्यादा जो ब्रद्दी दिख रहे हैं ग्रोथ दिख रही है वह को बकरियों में दिख रही है उसके पीछे तरक फेला तरक तो यह ऐं कि बकरी का छेजी का वह समझे पढ़ी कि संख्या गों संख्या 2012 से 2019 में जो है वो 0.83 परसंट जो है वो बढ़ गई यह बस एक अपने को याद रखना और दूसरा बफेलो का याद रखना ये दो फिगर्स हैं बाकी को आप याद ना रखें तो भी जो है वो चल जाएगा मतलब इतना इशू नहीं लेकिन अब यहां से जो है वो कहानी आपको दिख रहा है 2012 की और यह दिख रहा है 2019 की गढ़ना का तो हमें दिख रहा है कि अगर देखा जाए तो जो शुरुआती जैसे सबसे यादा पशूधन हमें देख रहा है कि उत्तर प्रदेश राज्य में नो डाउट उत्तर प्रदेश के बाद दो सबसे यादा भारत में पशुधन जो है वो राजिस्थान में तीसरे नंबर पर जो है वो मद्य प्रदेश है लेकिन तीनों अगर हमें इस डाइग्राम को देखें तो मैं समझ पढ़ रहा है कि उत्तर प्रदेश में दो हजार बारा में जो पशुधन था वो 68.7 मिलिए वो जो है वो घटकर हो गया 67.8 मिलिए याने 2012 की तुल्ला में 2019 में उत्तर प्रदेश में पशुधन कम हो गया ऐसे ही अगर हम राजिस्थान की बात करें हम तो राजिस्थान में भी यही चीज दिख रही कि पशुधन जो है वो 57.7 मिलिए था जो घटका जो है वो 56.8 मिलिए बट मद्य तीसरे नंबर प्यारा है पशुधन में लेकिन मत्य प्रदेश में पशुधन बढ़ गया आज हमारे पास 36.3 मिलियन से 40.6 मिलियन मैंने का मिलियन को आप करोड में भी कर सकते हैं जैसे इसको आप 4.6 मिलियन को 4.6 लाग भी पढ़ा जा सकता है तो इस तरहां से हमें यहां यह बात साफ समझ पड़ रही है कि शुरुवाती भारत के अंदर जो टोटल पशुधन है अगर हूं उन दस राज्यों की बात करें तो टॉप जो फाइव स्टेट्स हैं उसमें उत्तर प्रदेश फर्स्ट पोजिशन पे है राजिस्थान जो है वो सेकंड पोजिशन पे शुरुआती जो टॉप सेढ़ां पशुधन वाले में उनमें केवल मद्य प्रदेश ही एक मातर ऐसा राज्य है जहां पशुधनों की संख्या में धनात्मग विरद्दि हो लिए यह अगया यह एक प्रशनाप के लिए मपीप सी के लिए और व्यापं के लिए किसी बी एक लाग पशु थे वो 2019 में बढ़कर 4 करोड जो है वो 6 लाग हो गए याने कुल 11.8 प्रतिशत की जो है वो पशु धन में हमारे हैं क्यों होई व्रद्धी यह एक सबसे टोटल पशु धन है ना इसमें हम गाए भैंस बकरी भैंड आदी सभी पशु धन की बात कर रहे हैं टोट जो है मचलियां यह सब जो है वो इसके अंतरकत लाइव स्टॉप के अंतरकत नहीं आएगा पशु धन के चौपाया पशु को कहा जाता है लाइव स्टॉप जो घरों के आंगन में पहले लोग पालते थे चौपाया पशु उसके लिए वर्ड इसमाल किया जाता है तो एक यह समझ पड़ा कि हाँ मद्यप्रदेश की इस्तिति अच्छी है और मद्यप्रदेश में यह रेट जो है वो पॉजिटिविटी के सांद आगे धनात्मा गूप से बढ़ रहा है कुल पशुदन चार कोड़ु छे लाग अब इसमें अगर हम बात करें कि टूटल जो संख्या कितनी है केटल में अगर कहा जाएं तो हमें दिख रहा है कि यहां भी आपको एक अच्छा खासा देखने को मिलेगा गौवंशी पश्यों में इस वाले डाइग्राम से सबसे अदा गौवंशी पश्यों में संख्या है आपकी वेस्ट में बड़ी 16.5 मिलियन से 19.0 मुलियन होगी फिर उत्तर प्रदेश उननेक दिसम्वलों 6 से 18.8 मध्य प्रदेश उननित दिसम्वलों 6azioni डियन्यों 7 सठी। अब ये बड़ा प्रश्य फ़र्त ring all में बड़ रही है यह आठ्टेक्जिकशल एगर कहा जाए कि वयस्ट वेंग माइनस थ्री पॉइंट नाइन त्री परसेंट हो गई और मद्य प्रदेश में उननेस दिसम लोग छे मिलियन यह एक करोड़ शेहनवे लाग अगर हम इसको कहें से एक करोड़ सत्यासी लाग रह गया यह अठारा दिसम लोग साथ मिलियन केवल जह है वो गाये हमारे यहां र करते हैं एक तो करते हैं दुख दुख बादन के लिए पहला दूसरा करते हैं हम उसको मांस के लिए और तीसरा जो है वो मांस के साथ होता है चमड़ा ठीक है अब अगर हम वेस्ट विंगॉल स्टेट की बात करें तो गाये को दूद के लिए भी पाला जा सकता है मांस के ल तसकरी भी बहुत होती है, गौत तसकरी भी बहुत जादा होती है, लेकिन अगर हम मद्यप्रदेश की बात करें इन तीनों राज्यों में, तो मद्यप्रदेश ने गौव वंशिय पशु जो है, उनके वद के ऊपर एक अधिनियम बना रखा है, एक्चुल क्या है, द्यान से समझेगा हमारा जो constitution है उसमें एक article है संभिधान के अंदर DPSP मैंने directive DPSP यहां लिख दे रहा हूं में DPSP यहां डिरेक्टिव principles डिरेक्टिव principles यहां राजजी के नीति निदेशक तक तक उसमें article नमबर आता अनुच्छे 48 उसको बोलते हैं organization of agriculture and animal husbandry पूरा पूरा तो आप लोग लिख लिजेगा organization of agriculture and animal husbandry यह एक article है उसमें यह article यह कहता है यह गांधियन सिद्धान्त के रूप में जो हो जाना जाता है यह article 48 यह कहता है इस सिद्धानLat handled राजजिक का यह दाइत होगा कि वह गवंश्य पस् cord का क्या करे मद्यप्रदेश सरकार ने जो है कब बनाया था तो 2004 में इस act को जो है वो बनाया था और इस act को फिर जो है वो amend भी किया भी 2019 में भी amend किया और इस act के तहरे 2000 जो है वगर कहा जाए 12 में जो है नियम भी बनाए कि आप गोवंशे जो पशु है उनका वद्ध जो है वो नहीं कर सकते है यानि हम यहां गाय को अगर मद्यप्रदेश की बात करें तो किवल दुख-दुद पाधन के लिए बात सकते हैं इसके अलावा बकायदा जो है वो आपको मालूब होगा कि मद्यप्रदेश गोपालन प पशु समवर्दन बोड बना रखा है हमारे पास एक बोड भी है इसके लिए तो इस तरह से में यह कह सकते हैं कि ये एक और जो है वो कारण माना जा सकता है मद्यप्रदेश के अंदर जो गोवशे पशु है उनकी संख्या जो है वो क्यों जो है वो कम यहां पर अभी कौन- में बात करेंगे नैशनल डेरी डेवलोपेंट बोर्ट की एक रिपोर्ट पढ़ेंगे उसमें तो पहले तो मैं समझ पढ़ गया कि मद्यप्रदेश में गौवश्य पशु जो है उनकी संख्या क्यों कम हो रही तो उसका कारण है एक तो गौव पहला आप पशु पालन के लि को सभी को वेसे यह चीज मालूम होगी कि आगर मालवा जो जिलाय मत्यप्रदेश का वहां सलरिया में भारत का पहली काउ सेंचुरिय गो अब्यारण तो अभी विवादों में भी आया था उसमें कुछ गाय जहां वो प्रॉपर जहांगर कहा जहां उनको घास वगेरा पान अगर मालवा यह भी हमने कर रखा है मध्यप्रदेश ने मध्यप्रदेश जो है वो कई चीजों मतलब गौवशी पश्वों से जुड़ी कई चीजों के उपर हम वो काम करते हैं जैसे पंच गव्वे को प्रमोड भी करती है राज्यसरकार चाहिए आपको ना मालब हो तो आज़ाइ से मिलने वाली पंच चीज़ों को पंच गव्वे कहा जाता है ये भी इंपोर्डंट है एक्सान में आ भी सकता है कोविट के दौरान भीं चर्चा मेरा पंच गव्वे तों पंच गव्वे में क्या आता है गायए का इक पूर दूद आता है दूसरा उसका गोवर आता है, तीसरा उसका घी आता है, चौथा गोमूत्र आता है, जो गोमूत्र होता है, वो भी आता है, और पांचवा जो आता है, वो आता है दही, तो दूद, गोवर, ठीक है, घी, गोमूत्र, दही, यहाँ पर अगर कहा जाए, इन सब को मिला कर एक तो अभी ओवराल अपने को क्या समझ पड़ा कि मद्य प्रदेश में कुल जो पशुदन है वह चार करूड़ छे लाग है यह वी हमने उपर देख लिया था इसमें गौवशे पशु हमारे पास जो है कम हो गए माइनस चार दिसम्बलो चार दो प्रतीशत अब बचे हैं केव चारत में सबसे ज़्यादा जो भैसे पाई जाती है वह उत्तर प्रदेश राज्जी में फिर दूसरे नंबर पर राजिस्तान तीसे नंबर पर गुजला थे चौथे नंबर पर जाहें वह मतलब अगर कहा जाए कि 2012 की तुल्ला में जो भैसों की संक्या है वह हमारे बढ़ से ज़्यादा अगर भैसों की संक्या में किसी राज्य में बढ़ोत्री हुई तो वह हमारे राज्य में हमारे राज्य में 2012 में भैसों की कुल संका अवादी जो थी वह आठ दिसम्बलो दो मिलियन थी ठीक है आठ दिसम्लोग मतलब एक मिलियन दस लाग याने बैसी लाग थी वह बढ़कर जो है वह दस दसम्लोग तीन मिलियन याने एक करोड़ तीन लाग याने पच्छिस पर्चेंट मतलब बड़ा एकदम इतना पेज हो है तो क्यों हो गई होगी आप सोचो भैंस हम क्यों पाल रहा है ने भैंस से दूद भी मिल रहा है मांस भी मिल रहा है प्लस अगर कहा जाए चमड़ा दी तीनों कामों मेंश्तमाग स्लोटर हाउस मैं कभी मैं तो यह बोपाल मेरता हूं जिंसी के पास एक स्लोटर हो उन्स भागे लिए ठीक है तो उनका मुन को महाद्र पाल रहे हैं तो यहां मद्रदेश में पश्वों की ये वाला याद रखेगा और यह भी आध रखेगा ओवर पूरी हिंदुस्तान में सबसे दस टॉप स्टेट्स में हमारी जो अगर कहा जाए जो चेंजिस हुआ यह जो प्रतीशत में वृत्ति हुई हो अद्यप्रदेश में सबस्यादा वह इंपॉर्टेंट है और एक्जाम पॉइंट अव्यू से किसी भी एक्जाम में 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 जो है वह आपको लिखने के ल तो अगर हम यहां टॉप 10 स्टेट्स में देखें तो तेलंगाना आंद्यप्रदेश कर्नाटका राजिस्थान तमिल्लाडू यह पांच वह सबसे महत्पून शुरुवाती राज्चे हैं जहां भेडों की संक्या जहाए और इसमें भी हमको दिख रहा है कि भारत में सबसे नमबर पर आपका राजिस्थान आ रहा है पांचवे नमबर पर तमिल्लाडव अब यह कोशन क्यों वह लस्ते हैं यह समझ लीजेगा जैसे हमारे दिमाग में भेड़ शर्द आता है तो हमारा दिमाग पता नहीं कहां जाकर टिक जाता है राजिस्थान क्योंकि हमने तो ब बेड़ों की संक्या जाव हमको कहां दिख रही है तेलंगाना में जाता है आंधर प्रदेश में करनाटका में है यह राज्य सबसे जाता है फिर कहीं राज्यस्थान चोटे नमबर प्यारा तो ऐसे कोशन क्या होते हैं इनको बहुत अच्छे से तैयार करना चाहिए तो यह यह से भी आपको पता होना चाहिए कि जो वूल होता है बेड का उसके लिए अस्ट्रेलिया दुनिया में सबसे वड़ा उत्पाद है कि वहां क्यों जो है तो भारत में अब तेलंगाना जो है वो नंबर बन पना के यह अपने लिए एक इंपोर्टेंट कॉश्चन जो है व वेस्ट्विंगॉल में तीसे नंबर पर जो है वो उत्तर प्रदेश में चोथे नंबर पर बिहार में और पांचवे नंबर पर जो है वो आपके मद्यप्रदेश राजिए तो यहां अगर हम देखें कि जो बक्रियों के आबादी में बात करें तो राजिस्थान में बक्र कि मतलब एक तो प्रश्णा सकता है कि कौन से नंबर पर आता है कुल अगर कहा जाए बकरियों की संक्राइम भारत में कौन से स्थान पर तो पांचवे नंबर पर तीसरा आ सकता है कि बकरियों के अवादी मद्य प्रदेश में 2011 की जो लाइव स्टॉक संसेस उसमें कितनी है त 37.07% की ग्रोथ हमको देखने को मिली बकरी और मद्य प्रदेश में जातर आपको जो है वो दो तीनी बकरियां मिलेंगी मतलब पो जाती एक तो या तो जमनापारी ज्यादा देखने को मिली या जो है वो आस्मानाबादी जो है वो मतलब जो महराश्ट से लगा हुआ बेल् चीज याद रखी सभी दो जैसे तमिलाडू की बात करें तो तमिलाडू में दो तरह की बगरी एक वती जंगली उसको नीलगीरी तहार बोलते है ना वो यहां काउंट नहीं होगी है वो वाइल्ड गॉट है जैसे जम्मू कश्मीर चले जाते हो अब जम्मू कश्मीर में बकरी पाई जाती है जो सबको मालूम होगा वहां पर पश्मीना तो पश्मीना जो है वो भेड और बकरी मतलब बकरी की जो है प्रजाती ऐसी हिमाचल में गदी नाम की बकरी पाई जाती है तो कुछ बकरियों की प्रजाती तो जह है वो किसी राज्य से पहचानी जाती है जैसे कच्छी तो गुजरास से पहचाने जा रही गद्धी तो हिमाचल प्रदेश से ट्राइब भी है गद्धी और गद्धी नाम की बक्री भी वहाँ पाई जाती पश्मीना कश्मीर पश्मीना शौल आप सबने कभी ने कभी सुन रखा होगा यहां पर ब्लैक बंगाल तो मिल जाती है तीम ओवराल जितने नाम मैंने आपको बताए वो याद रखे जिसे बक्रियों की जो में अगर कहा जाए किसमें है एक तो आप याद रखे जमनापारी एक याद रखे बीतल एक याद रखे ओस्मानाबादी एक याद रखे कच्छी एक याद रखे आप जो है question कि ये क्या है मतलब गाए है बकरी ऐसा कुछ भी जो है वो पूछा जा सकता है तो में जो cattle हमको देखे वो चार यह देखे यानि गाए भेंड भेंस और बकरी तो overall चारों में हमको क्या समझ पड़ा कि जो गाए है भेंस है और बकरी वाली जो मतलब अगर कहा जाए आवादी है उसमें हम कहीं ना कहीं टॉप फाइब में स्टेटिक में सर्वाइव कर रहे है लेकिन भेंड़ वाली में जो है वह हम टॉप टेन के अंदर कहीं भी जगा नहीं बना पा रहे हैं और सबसे ज़्यादा नंबर वन पर हम कहा हैं अगर कहा जाए गाये में और उसी में जो है वो यहाँ पर लेकिन गाये के आबादी हमारे हैं क्या और ही कम होगी भेंस की अबादी मत्य प्रदेश में क्या हुई है हमने अभी देखा सबसे ज़्यादा बड़ लगी हमारे पास मुर्गे की अच्छी किसमें हैं जैसे कड़कनात है नर्बदा निदी है और जो नौर्मली लोग खाते हैं सपेद वाला मुर्गा वह बाइला लेकिन फिर भी भारत में हम कहीं दस राज्यों में अपनी जगा जो है वो नहीं बना को हैं अंडा उत्पादन म यहां 128.8 मिलियन और आंधर प्रदेश में 107.9 मिलियन इनके आंकड़े मत याद रखिए लेकिन तमिलाड़ू आंधरा तेलंगा ना यह टॉप थी स्टेट याद रखिए फिर आते हैं पिग यहने सुवर पालन के उपए तो सुवर पालन में जो राज्य है उसमें भी हमा मांस के लिए इसका प्रियुब नहीं किया जाता हां फूट प्रोसेसिंग से मांस को में एक्सपोर्ट जरूर करते हैं जो खाद्य प्रसंस करन है उससे मांस का एक्सपोर्ट हम करते हैं तो जो टॉप स्टेट्स हैं उसमें पहला तो आपको देख रहा है असम यह दिख रह उसमें हम कहीं जो है वो कोई सर्वाइब नहीं हाँ टॉप फाइब से मारा पडोसी राज्य जो है वो 36 गड़ी है यहाँ पर और वहाँ पर अच्छे आवादी काफी बढ़ गई है यह एक एक एक्जाम के लिए आप याद रख सकते हैं बट असम और जहारखन और मेगाले य बोर की बात नहीं करते हैं द्यान रखेगा एक उताय जंगली सुमा वाइल्ड पिक उसको बोर बोलते हैं बारहा ठीक है तो आपको मालूम होगा कि हिंदू धर्म में विश्णू के जब दसवतारों की बात करते हैं विश्णू के उनमें बारहा अवतार भी है तो वो जाता है उसमें सती प्रथा का पांसो दस से अधिक है के अभी लेग मिलता है वह लगे यह लगे फिर आते हैं कैमल के उपर कैमल मतलब सीदी सी वाइट है उन्टों की संख्या कितनी है अब इसमें तो यार कॉमन सेंस है हूँट का मतलब रेत का जहाँ तो राजस्थान और से कहा जाता है कि ट्रांस्पोर्टेशन के लिए परिवाहन के लिए हम लोग इस्तमाल करते हैं दीरे जीरे तकनी कितनी विक्सित हो गई ऐसी वीकल्स गाड़ी आ गई क्या आप रेत के ऊपर भी वहानों को चला सकता है तो कहीं न कहीं अब ऊंट पालन धीरे-दीरे कम होत गुजरात में भी नेगेटिब में हैं हर्याना में भी हैं उत्तरप्रदेश में मतलब बहुत तेजी से उटों की संख्या कम होती जा रही है 2012 से 2019 की जो अगर कहा जाए तुलना की जाए तो यह एक चैलेंजिंग इशू हो सकता है आने वाले में फिर आता है होर्स याने घो उसमें घंड मध्यप्रदेश को अगर देखें तो उसमें मन्द्र अपनी जगाब बना रही है तो उसमें इतना अपने को याद रखना कि सभी राज्यों में अभी उपर वोला सेम कहानी आ रही है कि भाई हम ना घोड़ों को ट्रांस्पोर्टेशन में यूज कर रहें ना कुछ अब तो के वल शादी विया था कि वो विचारे सीमित रहे गए हैं यहां तो एक जवाना था कि घोड़े जो है वो युद्ध का सबसे बड़ा जो है वो अगर क लड़ा था और गुआ को जीता था यूश्व बादिल साय से पंदरा सो दस में तो कृष्ण देवराई की वो शर्त ही यह थी कि जितने भी अरेबिक और तर्किश ओरिजन से जो घोड़े आते हैं वो केवल पुर्तगाली हमें बेचे और किसी को ना बेचे उस जमाने में क काम न कहीं, तो सीदी सी बात है कि हर स्टेट में आपको ग्रोफ जो है वो नेगटिव ही दिखेगी यह दियान में, जो चेंजे से वो नेगटिव में आएगा, यह अरे स्टेट में जो से उत्तर प्रतेश में 1.52 लाख लेती, कारण यह देखिए, अब मिलियन में भी नही तो इतने गोड़े जो हो रहे सेम जो है वो जम्मु कश्मीर में राजिस्थान में बिहार में इसमें बस क्रम याद रखेगा मद्य-प्रदेश का और यह फिगर याद रखेगा के मद्य-प्रदेश में 2012 में घोड़ों और अगर कहा जाए टट्टूओं की संख्या याने होर्स और पॉनियस की संख्या जो है वो 0.19 लाक थी जो घटकर 0.13 लाक जो हो रह गई है और इसमें जो गिरावट आई है वो नेगेटिव में आई है तो यह एक जो है वो प्रश्ण जो है वो एंपोर्टेंट हो सकता है क्योंकि मद्य-प्रदेश टॉप 10 में कहीं एक जगा बना रहा है ठीक है यह भी एक जो है फिर आते हैं मूल्स याने खचर तो खचरों में भी अगर हम कहें खचर माल ढूने वगेरा में जो है वो इस्त जाओ क्या कहना चाहरा हूं तो मद्य-प्रदेश में जो बात निकलकर आ रही है कि भाई यहां 0.07 थे इनकी संक्या 0.03 हो गई नेगरिटिब में आ गई माइनस 63 सीदी सी बात है कि अब हम खचर भी जह हो नहीं पाल रहे क्योंकि माल्ड होने के लिए अब हमारे पास जह है क्योंकि दीरे-दीरे यह अपने अस्तित्व को खोती चली जाएंगी संरक्षण जिस प्रजाती को नहीं मिला वह अपना अस्तित्व जो है वो खो देती है या एडॉप्टेशन में जो ना ढल पाए तो अडॉप्टेशन में तो हैं खेर लेकिन देखने वाली बात है कि क् फिर आते हैं डंकी याने गधि तो गधों की आबादी में भी जो है वो मद्य प्रदेश टॉप अगर कहा जाए देख रहा होगा सबसे यादा गधे जो है वो राजिस्थान राज्ज में फिर महाराष्ट में उत्तर प्रदेश में गुजरात में बिहार में जम्हु कश्म खचर की बात करें कैमल की बात करें इन सब की जो है आबादी जो है वो कम होती जा रही है क्योंकि जिन मूल उप्देशों के लिए इनको पाला जा रहा था वो मूल उप्देश अपूरती नहीं हो रही इसलिए मैं शुरू में बोला था कि गाय की आबादी क्यों कम हो रही भेंस की क्यों बढ़ रही भेंड की क्यों बढ़ रही आपका concept अप clear होना चाहिए जो हमारी मूल अवशक्ताओं के पूरी करेंगे उनकी अबादी बढ़ेगे जो नहीं करेंगे उनकी अबादी कम होगी इसमें कोई दोराय की बात है तो यहां पर आपको दिख रहा है कि यहां पर अगर कहा जाए मोटा मोटा जो है वो अगर कहा जाए तो आठ हजार कहलो संख्या को मद्ध्य प्रदेश में 08 लाक जो है वो गदों की संख्या बची एक गदा के बारे में आपको एक और अच्छी चीज बिता दूं कि गदे की किस्म होती है जिसको अपन यह केवल राजिस्थान में पाया जाता है कच पर और यह जो है वो जंगली गदा है वहां का और इसके लिए बखायदा एक पूरा के पूरा जो है वो संचुरी भी है अब यह मतलब इसकी इस्तिती बहुत अच्छी मतलब कहते नहीं कि इसको गदे होने पर गर्व हो जाता अपने उपर देखने में भी बड़ा अट्रेक्टिव जैवरा जैसा देखता है अलागि जैसे स्ट्रिप नहीं होती लेकिन वाइल्ड यह कभी कोशन आ जाएगे कहां पाया जाता है तो यह कुशन आपके लिए काम का हो सकता है तो यह यहां पर है फिर इसके बाद आता मि कुछ करने की ज today मितुन है नहीं भाया जाता नॉर्थी स में पाई जाता है तो यहां बस यदा रखियगा और ना के राज्य नौरथिस जितने भी नौर्थी से फेटहने वही मितुन करा गई यहां अब हम यह तो समझ गए कि अर्मद्द प्रदेश की इस्तितिक है तो अगर हम MP के economic service को देखें जो अभी latest मार्च 2022 में है वो साफ कह रहा है कि 2012 से में जो मद्द प्रदेश के अंदर जो पशुधन है वो बढ़कर 4.06 करोड हो गया पहली चीज़ कुकुट और बदक की संख्या जो है वो बढ़कर 119.05 लाग से 119.05 लाग से 166.6 लाग यह कुकुट मतलब मुर्गिया ठीक है और बदक जो है वो इनकी संख्या जो है वो बड़ी यह एक अपने को याद रखना है एक्जाम पॉइंट डिवी से अब इसमें मैं आपको एक फाइल दिखाता हूँ जो एक्जाम के लिए भी आपके लिए वो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं यही मैंने खोल रखी है सांथ में तो यह अभी आपको दिख रही होगी अगर हम मद्यप्रदेश में तेकनिकल ही देखें जो यह मतुदे को गाय की बहुत सारी नसल्हें हमाने हैं यह फाइल जो है वो नशचणल डेली डैपलेपेंट बोर्ड की एक रिपोर्ट है भार वगेरा ढोने में जो है वो उसका इस्तमाल जादा होते है निमाडी जो है तो खरगोन ये खरगान नहीं है ना खरगोन खरगोन जो है बढ़वानी जो है उसके आसपास जो है वो जादा पाई जाती है धार खरबोन बन्वारी और केन कथा जो है वो टीकम गड़ उसके आसपास के जिलों में जो है वो ज्यादा पाई जाती है यूँ तो देखो भारत में गाये की बहुत सारी किसमें यह आपको गाये की कुल किसमें 43 तरहां की गाये पाई जाती है भारत के अंदर एक दो नहीं 43 जैसे कम से कम जो है वो कुछ मैं आपको जो हो लिख देता हूं दो चार आट तो आपको कम से कम पता होना चाहिए जैसे तीन तो यह ही हो गई यहां पर इसके अलावा एक होती है गिर वह आप याद रखेगा एक होती है पाकिस्तान से लगे हो बेल्ट के उपर उसको थार पार कर बोगते हैं इसका नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि थार को पार कर प्या जाती है थार पार कर यह भी आपको याद रखना यह एक एक कैनकता जो है वह हमने यहां पर लिख लिए एक और बड़ा इंपोर्टेंट नाम है अमरित महल तो यह अमरित महल भी याद इसके लावा नागूरी याद रखें कोई पूछेगा नागूरी क्या है तो नागूरी भी जह हो गाय की एक पर इसमें पर इनमें से मद्ध्रदेश में कौन सी पाई जाती है उन पर हम बात मिले लिए तो ध्यान से देखिएगा इस रिपोर्ट में उन्हें बड़े अच्छे से जब है वह इस बात को जब हो समझाने की कोशिश करें बारा दो तरहां से इस रिपोर्ट को समझाए एक उन्होंने गाय को फोटो भी लिया और दूसरा उन्होंने यह बताए गे किन किन जिलों के अंदर जो है वह गाय पाई जाएगी तो तीन त इसको जो है गलाओ बोला जाते है ना गलाओ इसको गुलाओ कहा जाते है गुलाओ गुलाओ नाम की गाये ये मिलती है मंडला बालगहाट चिंद्वाडा और सिर्मिजिन्द मोस्ट मोस्ट आइम पी करके लिख लीजेगा एक्जाम के लिए ज्यादा तर इदर को छोड़ दी पाई जाती है एक मंडला में पाई जाती सिवनी जिले में पाई जाती है और एक चिंदवाडा जिले में पाई जाती है यह चार जिलों में यह आपको ज्यादा मिलेगी मतलब कोई पूछे तो यह आप एक्जाम के लिए याद रख से ठीक है यह इंपॉर्टेंट हो सकता है यहां पर तो दो कोशन होगा है तैयार आपके एक तो यह पूछ लेगा कि किस की नसल है तो गाय की दूसरा कि किन जिलों में पाई जाएगी तो यह जिलों के नाम आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से जिलों की जो है वो बात यहां पर की जा रही है फिर दूसरी जो है वो गाय की उसके उपर जाते है नसल के ओपर यहां पर देख रहा है अब गिर मुझे बताने की जरूरत नहीं जो राज छित्र के असपाल विंप मुरेना ग्वाली secular वह गंट जांगे इसmpfen ने इसमें इसमें तो हो गया श्योपूर और श्योपूर से लगा हुआ जो है वो है मुरेना तो ये मुरेना में होगी इधर आपको जो है वो नहीं मिल रही नीचे जो है वो कहां मिल रही इस वाले जिले में यानि ये वाला जो जिला है वो आपका क्या होगी ग्वाली है यहां पर तो यहां प तो विदीशा लिखना हो लिख लो नहीं तो वेसे तो कोई काम का निसे जले नहीं कि गिर्फिय भी हमारे यह मिलती है यह हमको एक यहाद रख पुर के बाद ज अगली के उपर जाते हैं जैसे अगली जो है वह दिख रही है आपको हाँ हर्यानवी तो यह जो नसल है यह भी आपको ज्यादा मद्द प्रदेश में इसका विस्तार ज्यादा जिलों में नहीं मिलेगा आप केवल दो जिलों के नाम याद रखिए एक याद रखिए च्छतर को यह वादा यह पहला जिलों और दूसरा याद रखिया तुमांड की आप छोड़ दीजे तो वह है इन दो जिलों में जो यह जो मेजर दिस्टिबूशन है वह ज्यादा इन जिलों पराजन गड़ेन के बाद अगली जो है वो केंकथा पाज़ा को सबसूद नहीं क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कि मद्यप्रदेश में जो गाई की नसले हैं उसमें केंगता जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है यानि तीन जो नसले हैं उनमें से एक केंगता को जगा दी गई निवारी मालवी के बाद अगर कोई नसल है जो मद्यप्रदेश की पहचान है तो चींड़ी थीक है यह याद रटना की नाम जो आया वह कहां से आमने क्या बताया था कीन नदी जिन जिलों से उते हुए बहती है उन जिलों के आसपास के छेत्र में जो है वह केंगता नाम की जो है वो कहा जाए कि मतलब गाई की जो है वो नसल जो है वो पाई जाती है की इन कथा नसली की सबसे बड़ी जो विशेस्ता है यह टीकमगड़ के आसपास के जिलों में ज़्यादा देखने दो लेगे मतलब जो टीकमगड़ से लगा हुआ पूरा जितना बैल्ट पर जो है अगर कहा जाए यह आपको देखने तो यह केन कथा के लिए आपको याद रखने है ठीक है फिर अगले पर केन कथा के बाद जो है वो चले जाते हैं यहाँ पर मालवी तो मालवी तो अभी मैंने आपको बताई दी थी वो कुछ बताने की जरूती है कि मद्र इन जिलों में जैसे नीमच है ठीक है मनसौर है मतलब इन जिलों के अंदर है लेकिन फिर भी अगर मालवी को पेसिक अगर कहा जाए कि सबसे ज़्यादा मत्रदेश में कहां मिली तो आप चार जिलों के जो हो नाम याद रखेगा एक याद रखेगा रतलाम मैं नाम बता दे दूसरा आप याद रखेगा उज्जेन तीसरा जो है वो आप याद रखेगा साजापुर चौथा आप याद रखेगा राजकर यहां ज्यादा जो है वो मिलेगी यहां ठीक है मालवी अगर कोई पूछेगा यहां पर अगर कहा जाए मालवा छेत्र से इसको नाम मिला यह द्यान रखिएगा कई जगह इसको मतनी गाय भी कहा जाता है इसका पर्याइवाची जो है महादेब पूरी गाय और मतनी गाय भी तो कभी आ जाए कि यह जो है वह मतनी गाय किसे केते हैं महादेब प्री गाय के सब्सक्राइब तो आप इसको जो है वो लगा सकते हो कि हाम साथ यह वाली जो गाय है ठीक है फिर अगले के उपर आ जाते हैं यहां पर निमाडी तो जो निमाडी गाय है वो निमाड छेतरे अब आपको मालूम है निमाड में क्या आता है ना बढ़वानी आता ह खंवा आता है, खरगोन आता है यहाँ पर और कुछ हिस्सा धारव़ार लगा होता है तो बढवानी खंवा करगोन में निमाड़ी निमाड़ से ही इसको नाम यह बिखा और सबसे ज़्यादा कोई पूछे कि भई यह सबस्याद निमाड़ी कहा मिलेगी तो आप हमेंसा याद रखिएगा एक जिला याद रखिएगा खरगोन और दूसरा याद रखिएगा आप बढ़वानी क्योंकि सब को मालूम है कि खरगोन से ही तूटकर जो है वो बढ़वानी जिला क्या हुआ है अलग यह हमेंसा याद रखिएगा मैं आपको बतातू हूँ यह जिला इदर इस मैप में भी इस्टेडी का लगा हूँ यह बढ़वानी है इतना हिस्सा जो तूटकर अलग हुआ ना खरगोन से इस जिले का नाम है बढ़वानी यह बढ़वानी जिला है इसके बगल वाला यह जिला जो है वो पूरा के पुरा खरगोन है और इदर वाला जो जिला है यह यह है खंडवा खंडवा से तूटकर अलग हुआ यह जिला यह है बुरहान ठीक है तो बुरहान पूर और खंडवा में तो यह पूर्वी निमाड याने खंडवा पश्चिमी निमाड याने खरबोन बहांस इतना याद रखना और कुछ भी नहीं है तो इस तरह से यह वह इतनी जो है वह भैस की नहीं साही बाल मद्य प्रदेश में बिखरी हुई कई-कई तो कोई जिले याद रखने की जबोतनी के लिए आप बिल्कुल छोड़ दीजे यहां पर थार पार कर कोई important नहीं है छतरपूर से आप नीचे की और बढ़ेंगे तो छतरपूर सागर रायसें तक के जिलों में थार पार कर कहीं जो है वो देखने को मिल जाती है तो यह वाले जो जिले पर बहुत important नहीं है थार प बॉपाल के बदवदा में जो है वो जर्शी गायों का एक केंदर भी यहां पर तो यहां पर तो इस तरहां से अगर कहा जाये कि मद्र प्रदेश में जो गायों का जो डिस्टिबिशन है पूरे ही जिलों के अंदर है सबी जगा जो है वो गाये जो है वो पाई जा रही है लेकिन टेकनिकल यगर कहा जाए कि तीन गाये की नसले जो है वो ज़्यादा पाई जाए कि इनका था याने टीकमगड़ के आसपास चरे जाए निमाड़ी याने आप पहुंच गए खरगोन पे बढ़वानी पे और तीसरा जो है वो मालवी याने राजगड़ रातलाम और उज्जेंग के आसपास सेम भेंसों के बारे में बात करते हैं मध्य प्रदेश के अंदर मध्य प्रदेश में आप जिसे भेंसों की बात करते हैं तो सबसे इंपोर्ड़न तो यह आ गया है कि जो में भेंस हमारे हैं वह भदावरी भिंड मुरेना तो आपको देख रहा होगा कि भदावरी जो है व भीन्द में तो मुरेन यहानि भिन्द मुरेना शिवपूर ठीक है गौलियर यह वाली बेल्ट में यह भदावरी जो है वह सबसे ज्यादा जो है वह पाई जाती है फिर दूसरे नंबर पर भदावरी के बाद आती देख ली भदावरी कैसी दिखती है यहां पर दूसरे पूर देखर रहा ह। आपको एक जिलह तो यहां पर आ सब्सक्रान सब्सक्राइब में है। यह अनुखपौर आप बोल सकते हो यहां अनुखपूर हैं। धूसरा यहां इस वी ही अज warm थे सद्वाइब attributes शुक्ता है। ठीक है क्योंकि जो भैस का दूद होता है उसमें फैट की मातरा जादा होती ही यह याद रखी फिर आ रहे हैं मुर्रा यह इबाली बेल्ट ले लें यहां पर अगर कहा जाए मेजर डिस्टिबिशन में फिर आ रहे हैं नागपूरी तो नागपूरी तो सीधी इसी बाते रहे जो है वो जा जो हिस्सा महराश्ट से लगा होगा वहीं नागपूरी पाई जाएगी तो यह बाला खांट है इस बार ऐसे भी हाफ सिविल से एमपी पीए सी यादर एक्जाम के लिए महराश्ट से लगे पूरे जिले याद कर लेना क्योंकि सबसे ज़्यादा हमने महराश् यह याद रखेगा यह है गोंदिया जिला यहां पर यह पाई जाती यहीं पर नागपूरी यहां भी पाई जाती गोंदिया और नागपूरी जो है वो हमारे यहां भी पाई जाती तो इस तरह से आसानी से जो है वो इसको लिंक कर सकते देखो ऐसे समझो बाला घार जिला ह ठीक है अब इदर ये जिला गोंदिया इदर नीचे जो है यहां पर है नागपूर जिला ठीक है इदर जो है वो नागपूर जिला ये नागपूर जिला हो गया ये गोंदिया हो गया और ये बाला घाट हो गया उपर इदर जिला तो इस तरहां से आसानी से नागपूरी को हम समझ सकते हैं कि हाँ और कहा पाई जाएगी किदर होगी तो मार दिया पता चले भिंड मोरेना तो गड़बड हो जाएगी फिर तो कहा नहीं जाएगी इस तरह से हमें समझ पड़ा ओवराल अगर कहा जाए इसमें साफ लिखा हुआ है ये रिपोर्ट बहुत अच्छी है 915.6 kg दुगड़ पादन ये लेकिन आपको एक और चीज दिख रही है कि जो गाय होती है उसके दूद में फैट की मातरा बहुत कम होती है इसलिए मिल्क बेजड प्रोडेक्ट जैसे दही पनी चीस आधी बनाने में लिए गाय के दूद का ज़्यादा उपयोग नहीं पात ठीक है कारण ये दिख रहा है कि इसमें फैट का लेवल कितना है किवल 4.3 जिनको ना मालूम हो याद रखेगा टेक्निकली जब दूद खरीदा जाता है किसान से तो फैट की मातरा के अधार पर ही उसको कीमत निरधारी पती है जितना ज़्यादा फैट का परसेंट होगा इसको कीमत ज़्यादा मिलेगी जो लेक्टो मेटर सुनाया न वह दूद की शुद्धा कीसे निकालता है वो इसके फैट को ही पताता है कि दूद में फैट की मातरए कितनी आप कितना भी पाने डालो आपने पत besteht एक लीटर में दो लीटर पानी डाल देया तो फैट आट आ आज आनंद जो है डेरी इतनी बड़ी दुनिया में प्रिसिद्धी पा रही है उसमें बताया गया है कि कैसे जो है वो मिल्क फैट जो है वो निकाला जाते हैं तो हमें समझ पड़ा कि गाय के दूद का हम ज़्यादा इसमें इस्तमाल नहीं कर सकते 4.3 हाँ लेकिन एक चीज़ समझ पड़ा कि मालवी और निमाडी में निमाडी गाय के दूद में फैट की मातरा जादा होती है फिर सेम अगर कहा जाए अगर हम भैसों की बात करें तो भैस में आपको देख रहा है कि जो फैट है वो 7.88 है यह अच्छा है यानि भदावरी जो सब कारोबार तो यह फैट की मातरा जो है वो आसद दूद में 7.88 है इसको कैसे याद रख सकते हो कल का ही ले लो आप जब यह लेक्चर सुन लो दूसरे दिन आप जब दूद बेरी पर जाओगे वह तीन-चार तरह के पकेट मिलते हरा कलर का नीला कलर का लाल कलर का उसमें बॉल्ड आता है तो उसमें सबसे ज्यादा चूकि जो है वो फैट होता है चिकनाई वाला इसलिए उसकी कीमत ज्यादा होती है सब आदा लीटर के हैं लेकिन जिसमें जितनी फैट की माटता ज्यादा उतनी कीमत उसकी बढ़ गए तो यहां पर यह बात जो है वो 7.88 होगी पी के अंदर के लिए जो है वो इतनी चीज़ें यहां तक होगी फिर वापिस जो है वह यहीं पर आजाए अब अगर हम मद्यप्रदेश के अंदर देखें तो मद्यप्रदेश में दो तीन चीज़ें आपको और याद रखना है जो काम किये हो सकती है यहां पर वह नीचे मद्यप्रदेश में जो गौवश्य पशु है ना उनके गौवश्य पश्यों के लिए बकाइदा जो है वो हमारे पास आठ जो है वो पशु प्रज्णन केंपर है ठीक है इनमें सबसे पुराना आपको यहां पर देख रहा होगा 1917 का यह बाला खांट यहां साहीबाल, संकर जर्सी के लिए है फिर इसी तरह पन्ना में है केनकथा के लिए चिंदवाडा में है साहीबाल के लिए ठीक है सागर जो है वो मुर्रा नसल के लिए जो है वो अगर कहा जाए खरगों जो है वो निमाडी, मालवी, हर्याणवी यह इस तरहां से आठ पशु प्रज्णन प्र से याद रखेगा वो भुपाल में हैं भदबदा पर वो पहले डेनेडा नाम का एक प्रजेक्ट चलता था अब तो खतम हो गया लेकिन यह आप याद रखेगा भदबदा के अंदर तो यह भी एक आ सकता है कि कुल कितने पशु प्रशेत्र प्रशेत्र जहें वो यहां पर है यह एक जो है वो important है अब थोड़ा सा मद्यपरदेश के economic survey की भी बात कर लें कि वही हम कहां खड़े हुएं दुख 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 पादन और तो एक चीज तो साब दिख रही कि 2021 का जो अभी जो सर्वे आया economic survey 2022 में उसमें हम हर चीज में हमारा उत्पादन बढ़ रहा है ज दूख जब भी कोई उनिट निको तो उसको जरूर यह याद रखेगा और मैट्रिक टन में कोई अंतर नहीं होता ने तो आप confused हो जाओ के टन अलग होगा मैट्रिक टन होगा एक टन मेहीं एक मैट्रिक टन होता दोनों बराबर ही है एक हजार किलो का एक टन होता इसी को तक 13,445,000 मैट्रिक टन हमने दूद का उत पाधन किया वो 2020-21 में बढ़कर 13,445 से बढ़कर हो गया 17,999 मैट्रिक हो याना दूख दूद पाधन इससे साफ है कि जो भैस वाले वन्श पशूर है या भैसों का पालण हम क्या कर रहा है ज़्यादा का निश्य दूब से माले एक बहुत अच्छी अपॉर्शनटी भी हो सकती क्योंकि food processing industry milk based product की बहुत अच्छी मतलब dairy product का खाते प्रसंस करने एक बहुत अच्छा उद्योग बन सकता है तो वह भी आप कह सकते हो कि हाँ साब यह तेजी से जो हो बढ़ रहा है ठीक है comparative study हमेशा generally मैंने जितना अनुभव के 2016 17 में जो अत्पादन था वो 13,445 मेट्रिक तन था जो बढ़कर जो है वो 2020 21 में जो है वो 17,9999 जो है वो मैट्रिक 10 हो गया यह दुग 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 दुदपादन से आगे जाए हम दूसे नंबर पर जाए अंडा उत्पादन अंडे में भी हमको है ना अंडा उत्पादन का होगा मैट्रिक टन में नहीं हो लाख में क्योंकि काउंट करोगे गिंतियां की तो अंडा उत्पादन 2016-17 में जो था वह हमारे यहां था 16940 लाख ठीक है वो बढ़कर जो हो गया 16,000 से सीधे जो है वो 26,516 लाख सीधी सी बात है अंडा उत्पादन में संडे और मंडे रोज खाओ और यहां पर वो अंडा उत्पादन भी जो है वो तेजी से हमारा बढ़ रहा है यहां पर यानि कुकुट पालन में भी हम आगे बढ़ रहा हैं लेकिन मतलब मालूम होगा मुर्गी को दो चीजों के लिए तो पाला जाता है अंडे और मांस के लिए तो यह एक बेसिक है अंडा उत्पादन की दो फिगर याद रखेगा इसमें कोशिश करिएगा कि 19-20 का अकड़ा भी याद के लिए कि जो है वो 23,794 लाक से 26,516 लाक अंडे का उत्पादन होगे बागी तो आप पूरे पांचों फिगर याद करें तो बहुत अच्छा होगा लेकिन फिर भी कंपरेटिव दो इस्टेडी जरूर आती है ठीक है फिर आते हैं मांस में मांस जो है ह हम एक्सपोर्ड भी करते हैं ठीक है यह द्यान रखेगा और फूट प्रोसेसिंग इंडस्टी भी इसके उपर बहुत सारी टिकी होई है तो 79,000 मेंट्रिक टन मांस का उत्पादन किया था 2016-17 में बढ़कर यह कितना हो गया 116 यानि लगातार अगर कहा जाए कि हमारा जो मा भे और आ बढ़ रहा है यह आपको याद रख ये प्रस्ण आप्र कहा जाए मतलब में यह अब्रत है को है वो क्रतिम तरीके से बनाए जाता हूँ संथेटिक मीड जो होता है। लाब में तयार किया जा रहा है और विकने के लिए तयार है। तो आने वाले समय में तो मुझे लगता है कि कल्चरल मीट ही जह हो चलेगा पशुओं की जगा यह हो सकता है और 2020 में यह पहली बार बहुत ज्यादा चर्चा में भी रहा तो इसको आप अपने स्थर पर एक वार जो है वो कल्चरल मीट को पढ़ भी लीजिए इससे जुड़ प्रदेश के अंदर गौवशे पश्यों की संख्या कम हो गई क्यों कम हो गई उसके पिछे कई सारे तर्क में आपको दिये कानून भी दिये ठीक है लोगों का उसके प्रतिरुजहान कम है वो भी दिखिए पश्यों में होने वाले रोग भी एक कारण बन रहा है यह लोग पशू पालन से दूर होते जा रहे हैं ठीक है करशी कारियों के लिए पश्यों की अवशक्ता हमको पढ़ नहीं रही जैसे इसमें आप दो तीन जो है वो चीजें याद रखेगा पशू रोग में जैसे भारत सरकार अभी पशू जो चो पाया पशू होते हैं उसमें सबसे ज़्याधा जो रोग होता है उसको बोलते है and से जो है वह गाओं के लोग जहाँ जादा जानते हैं ठीक है यह एक जो है वह एक्जाम के लिए आपको पता होना चाहिए दूसरा जो है वह एक और पश्वों के अंदर bacterial infection होता है जिसको ब्रुसोलिस कहा जाता है वह भी याद रखेगा foot and mouth disease तो होई गई ब्रुसोलिस को तो बहुत important याद रखेगा इसको क्या किते हैं ब्रुसोलिस इसमें क्या होता है यह bacterial infection होता है इसमें जो पश्वों के अंदर ही होता है और इन दोनों के लिए ही भारत सरकार एक पूरा के पूरा प्रोग्राम चला रही है नेशनल एनिमल डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम के दिहान रखेगा यह बिल्कुल अभी शुरू हुआ है ठीक है यहां में लिख दे रहा हूं आपको सभी के लिए सभी के काम का ही है ना इसको बोलता है एनिमल डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम एन एडी सी पी के नाम से जाना जाता है कोई पूछेगा इसमें कितनी बिमारियों को कवर कर रहे हैं तो दो में जब यह आया तो एक तो फूट एंड माउट डिजीज हिंदी में बोलें तो खुर पका और मुव पका रोग और दू हैं उसमें मद्यप्रदेश को भी जगा है जैसे इसके उपर रिसर्च जो है मद्यप्रदेश में नाना जी देश्मुख वैटनरी साइंस इन्वरसिटी जो 2009 में हमने स्थापित करी उसमें हो रहा है यह अपने को पता होना चाहिए कि कहा यह प्रश्ण में आप ही चुका ह आप गज्वलपूर में है ना जी देश्मुख वैटनरी साइंस इन्वरसिटी को पूछे का कहा हैं तो आपको यह पता होना प्रदेश को ब्रदेश के घौपाल मेही है यह वह भी यायद रखेगा वहां वह वह Chapter जो है वह वह का मूँ ठीक है और उस lab का जो है नाम याद रखेंगा उसको बोलते है National Institute of High Security Animal Disease Lab यह आप याद रखेंगा मैं यह लिख दे रहा हूँ आप लोगो उसका lab का नाम क्या है National पूरा पूरा तो नहीं लिख पाँगा आप पूरा लिख लिजेगा National Institute of High Security Animal Disease Lab यह डिजीज भोपाल में हैं क्यों आ सकता है यह समझेगा Bio Safety Level 4 की सबसे चर्चित लेवे पूरे इंदुस्तान ठीक है इध्यान रखेंगा हिंदीम बोलते है राश्टिये उच्छे सुरक्षा पशू रोग संस्थान यह भी हमारे मद्यप्रदेश के भोपाल में है यह एक जो है वो आपको जह है वो आ सकता है कि हम प्रयास तो कर रहे हैं ठीक है कई तरह की योजनाई भी चला रहे हैं सरकार जो है वो गोवनशी पश्रू की संक्या जो कम होगे इसको बढ़ाने के लिए कई योजनाई चला रहे हैं ठीक है मद्यप्रदेश सरकार के द्वारा भी जैसे नंदी साला योजनाई शुरू कराए गई ठीक है भारत सरकार के द्वारा जो है वो आपको गोकुल राश्टिय गोकुल मिशन इंडिजीनेस जो ब्रीड होती ना देशी जो किसमें होती है ये जाद रखिएगा प्लस मद्यप्रदेश सरकार ये कहती कि भाई आप यह जहाँ अगर कहा जाए कि पशुह को पालू तो जो जैसे मद्यप्रदेश सरकार की योजना योजना करके योजना चलाती है मद्यप्रदेस सरकार उसमें फट्बी बी वह द assassin है एक योजना जहा तो अगर हम देखेंगे मद्द्रदेश सरकार ने प्रयास तो बहुत की ना बकायदा गोवश्य पशु वत्पृतिश रदीनियम 2004 बना दिया गोपाल पुरुस्तार योजना चला दी गोवश्य प्रिसिक्षण योजना मद्द्रदेश सरकार चला रही है या वत्सपालन प्रोस्तान योजना चला रही है अभी जो सामने लिखी आपके यह क्या बोलते ह तो यह एक प्रश्ण जो है वह आपको पूछा जा सकता है फिर कुछ चीजों से भी मद्द्रदेश की पहचान है वह भी हम बात करें जैसे कड़कनाथ कड़कनाथ में ज्यादा कुश्चन तो नहीं आएंगे लेकिन दो तीन चीज़ें आपको जो है वह कड़कनाथ के बा जोग्राफिकल इंडिकेशन यह भोगोलिक संकेतन टैक जो है यह जी आई टैक दिया जाता है जैसे हमारे मद्द्रदेश में देखें कि रतलाम है तो वह अपनी सेव के लिए फेमस है तो उसको जी आई टैक मिल गया या महेश्वर की साड़ियों को जी आई टैक मिल गया तो कुछ चीजें हमारे मद्द्रदेश में पहचान है न महेश्वर की साड़ियों पहचान के लिए जानी जाती है टीकमगर का बैल मेटल वर्क है रतलामी सेव हैं चमड़े के खिलोने हैं इन दौर के इन सब को जी आई टैक तो मिला है लेकिन पशूओं को जी आई टैक ह तो आप याद रखिएगा कि वो जो है वो कड़कनाथ जो है वो उसमें याद रखिएगा ठीक है जाबुआ अली राजपूर धार इन जिलों में कड़कनाथ पाया जाता है यह सभी को मालू होता है कि यार उसका तो पूरा मांस खून अंडे सभी जो हो काले होते हैं यह याद रखिएगा जो कड़कनाथ मुरगा है तभी इंटरनेट पर भी ढूंदिएगा इसकी तीन किसमें पाये जाती है पहली जो किसम होती है उसको अपन बोलते हैं गोल्डन यह याद रखिएगा दूसरी जो कड़कनाथ की किसम है उसको बोलते हैं जैट ब्लेक जैट ब तो गोल्डन जैट ब्लैक पैंसिल यह कड़कनात की जो है वो किसमें जी टैग मिला है भारत में हम पहले स्टेट हैं जिनको को मतलब कहा जाए जी आई टैग का जो है वो सर्टफिकर्ट जो है वो दिया गया है कभी कोई पूछे तो यह आप याद रखियेगा और यह जरूर याद रखियेगा के बहुए यह कब मिला है तो यह जी टैग 2018 में आठारा में भी आप याद रखेगा कब मिला है टैग जो है वो अगर कहा जाए और इसके लिए वकायदा जो संस्थान है वो चिन्नई में हैं वहां से जो है वह उनको यह मिलता है एक्जाम के लिए आपको याद रहे हैं दूसरी हमारे पास कुकुट की एक और किसम हैं जिसका नाम है नर्वदा ने दी यह कड़कनात और जो कलर बाइलर मुर्गा देखा होगा सपेद वाला उसी तरह एक रंगीन बाइलर जो है वो अगर कहा जाए को कुट भी होता है इन दोनों से मिलाकर जो है वो बनाए गई यह यह कहा जाए अपने हाप में एक जनिटिक इंजिरिंग यह तो देसी मुर्गे की नसल कड़कन की और जवलपूर के कलर या रंगीन बाइलर के जो संस्क्रण उसको मिलाकर बनाए गया इसकी इमुरिटी बहुत अच्छी होती है टीके की जरुवत नहीं होती है आसानी से किसी भी टेंपरिचर पर किसी भी उसमें सर्वाइव कर जाती है इसलिए यह भी अभी काफी जह ह हमें है वो नाना जी देश में पसूची के शाले विश्व गैले जवलपूर नहीं जह हो इसको तेहां किया है तो इस तरहां से हम यह भी कह रहा है मत्यप्रदेश राजची पशुधन और कुकुड विकास निगम की स्थापना तो 1982 में ही हम कर चुके थे 1982 में तब से काम कर रहे हैं इसके उपर यह ना और इसमें जो है वो पहचान बने तो इस तरहां से अभी जितने भी हमने जो बात करी उसमें आपके दिमाग में यह बात तो सबके में सट होई गई होगी किन पश्यों में हम जो है वो किस पूजिशन के उपर आ रहा है मत्यप्रदेश में पालियर शेपूर के आसपास बहस जो है वो ज्यादा पाली जारी मतलब ऐसे कोशन से आपको एक्जाम में आ सकते हैं तो मुझे विश्वास है कि इसमें से कोई ना कोई कोशन एक्जाम में इस बार आपको जरूर सहायता करेगा बाकी छोटे-छोटे जो वन लाइन का सयोग के लिए और इसी तरह से साथ में बने रहिए अगर वीडियो अच्छा लगता है तो निश्यतूप से लाइक जरूर करिएगा कोशिश करिएगा कि अगर हो सके तो शेयर भी कर दीजे हमारे वीडियो को इससे हमारा मनोगल और बड़े सभी को बहुत-बहुत धन्य लाइप दोर निश्यतूप तो च यूने समया खरता है अगरे वाद ठेवारा खोरूर खच्छा अपर बादाना जिए उन्यतूप से उन्यतुछ ठाटेगा को यूए झारे हमारे जिए वामरे लाइवा, भीडियो अवाद भीडियो यूवा, ड़ीज लाडियो दीवाद